हेलो एवरीवन, welcome back दोस्तों। आज मैं फिर से आप सभी लोग के लिए बहुत ही अमेजिंग ऑल काउंट कौन से होते हैं ये सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, कितने तरह के काउंट होते हैं जिनको आप Power BI में यूज़ कर सकते हो, कैसे कैसे यूज़ करना है, उनके सिंटैक्स क्या है, ये सारी चीज़ें आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आप लोगों ने अगर अभी तक अपना Power BI नहीं ओपन किया है तो Power BI अपना ओपन कर लें, जिससे कि आप लोग मेरे साथ प्रैक्टिस करते आएँ। आप लोग जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे Power BI में इन सारे डेक्स फंक्शन की, यानी कि डेटा एनालिसिस एक्सप्रेशन, जितनी ज़्यादा आप लोग यूज़ करेंगे उतनी ज़्यादा आप लोग का माइंड शार्प होगा। जब भी आप लोग कैलकुलेट के साथ यूज़ करना चाहते हैं आप यूज़ कर सकते हैं। तो आप लोग को प्रैक्टिस करना पड़ेगी। आज मैं आप लोग को सभी तरह के काउंट बताने वाला हूँ, जिसमें आप लोग को मालूम चलेगा काउंट का यूज़ क्या होता है, कहाँ पे यूज़ करते हैं और उसमें कौन सी चीज़ इस्तेमाल करते हैं। COUNTROWS क्या है, COUNTBLANK क्या होता है, और मैंने सारे ब्लैंक कर रखे हैं ताकि मैं आप लोग के साथ ही इसमें सारी चीज़ बताऊंगा। स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, जिससे कि आप लोगों को कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन ना रहे और आप लोग सारे काउंट के बारे में आज ही इस वीडियो में सीख सकें। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं आप सभी लोग के लिए इस तरह के सेम टाइम पर ही वीडियो लाता रहूंगा। एवरी इवनिंग आप लोग को इस तरह के नए अपडेट्स मिलते रहेंगे और आप लोग Power BI में हर एक अपडेट से जागरूक रहेंगे। उसके बाद है COUNTA क्या होता है, COUNTX क्या होता है, DISTINCTCOUNT क्या है, DISTINCTCOUNT क्या है और डिस्टिंक्ट नॉन ब्लैंक क्या काउंट क्या होता है, इसके बारे में आज हम लोग जानेंगे। तो आप लोग रेडी हो जाइए। ये डेटा जो है कहाँ से मिला है, उसके लिए आप लोग करना क्या होगा, जैसे आप लोग Power BI open करेंगे, Power BI खुद आप लोग को एक ऑप्शन देता है जहां से आप लोग सैंपल डेटा डाउनलोड कर सकते हो, जहां पर आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो। आप लोग को कहीं और के डेटा की जरूरत नहीं पड़ती है। अगर आप लोग और भी बड़े डेटा पर काम करना चाहते हैं तो दोस्तों आप लोग को गूगल पे जाके डायरेक्टली वहां से सैंपल डेटा डाउनलोड करना होगा, जहां पर आप लोग को हॉस्पिटल, मैनेजमेंट, एचआर, अलग-अलग तरह के फाइनेंस, अकाउंट्स देते हैं, आप लोग को डेटा मिल जाता है और वहां पर आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ तक कि वहां पर आप लोग बहुत ही अच्छे अच्छे चार्ट्स, ग्राफ्स बना सकते हैं, जो कि आप लोग की हेल्प करता है इंटरव्यू को क्रैक करने में। ठीक है, तो काउंट क्या है दोस्तों, सबसे पहले आप लोग को बता दें। यहाँ पर जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे और न्यू मेजर्स पर क्लिक करेंगे, क्योंकि हम यहाँ पर सारे के सारे मेजर्स बना रहे हैं जो कि आप लोग को किसी टेबल में नहीं दिखते हैं। लेकिन आप लोग जैसे ही आप लोग अपने यहाँ पर आते हैं, आप लोग का आता है रिपोर्ट व्यू, आप लोग यहाँ पर दिख जाते हैं, जो कि आप लोगों को सिंगल वैल्यू अपडेट करता है। मैं यहाँ पर आता हूँ, काउंट लिखता हूँ, काउंट के नाम का ही मेजर बना रहे हैं हम लोग। देखिए काउंट, अब मुझे इसमें कौन सा काउंट करना है, यानी कि मैं अपना काउंट करना चाहता हूँ कंट्री, कंट्री कितने नंबर पे, ये करा, आ गया। अब मैं यहाँ पर अपने क्लिक करूंगा, आप इसको इस विजुअल पे क्लिक करना होगा। इसे कहते हैं विजुअल्स कार्ड, जो कि आप लोग को यहाँ पर मिल जाता है। ठीक है, कितने तरह के कार्ड्स होते हैं, सिंगल कार्ड, मल्टी कार्ड, या फिर आप लोग को नए अपडेट्स के साथ आप लोग कार्ड में किन किन चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें भी मैं आप लोग को बताने वाला हूँ, जो कि इस वीडियो में नहीं, अलग से एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जहां से आप लोग हर एक चीज़ समझ पाएंगे। क्लिक कर लिया विजुअल्स पे, अपने अकाउंट पे आ गए, क्लिक कर दिया। तो ये देखिए यहाँ पर है 700 काउंट, यानी कि अगर आप लोग यहाँ पर जाएंगे, कंट्री पर क्लिक करेंगे दोस्तों, तो ये देखिए फाइनेंशियल 700 काउंट, कंट्री 5 डिस्टिंक्ट, यानी ये कह रहा है 5 ही सिर्फ यूनिक हैं, बाकी सारे डुप्लीकेट हैं। ठीक है दोस्तों, ये आ गया। अब हम यहाँ पर आ जाते हैं, पहली बार आप लोग को मालूम चल गया कि कैसे यूज़ करना है। अब एक चीज़ और भी बताता हूँ दोस्तों आप लोग को, जैसे काउंट ये है, मेजर्स आपका ये भी बना हुआ है, ये भी मेजर्स है और ये भी मेजर्स है। आप लोग के यहाँ पर अभी 4 मेजर्स हैं और आप लोग ये चाहते हैं कि हमें ढूंढने में परेशानी होती है कि हमारे मेजर्स कहाँ पे लिखे हुए हैं, अलग-अलग टेबल्स हैं, उन सारे मेजर्स को एक जगह पर कैसे लेके आते हैं वो भी मैं आप लोग को बताऊंगा। तो आप लोग ज़रूर बने रहें मेरे साथ और आप लोग सारी चीज़ ज़रूर सीखें। राइट क्लिक करेंगे यहाँ पर, न्यू मेजर्स पे आ जाएंगे। अब हम करने वाले हैं काउंट रोज। काउंट रोज, यहाँ पर कौन सा काउंट रोज करना है, यहाँ पर हम आ गए, टेबल ले लेंगे, क्लिक करा, ये हमारी टेबल है, कर दिया। यहाँ पर आके हम लोग काउंट रोज पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए 700 बताया कि हमारी 700 काउंट है, यानी जो भी रो हमारी सबसे लास्ट वाली होगी और फर्स्ट वाली होगी उन सबको मिला के ये बताएगा कि कितनी रोज हैं। ठीक है दोस्तों, अगर इसमें से कोई ब्लैंक होता तो वो हटा देता। काउंट ब्लैंक, कितना हमारे पास काउंट ब्लैंक है, ऐसा तो नहीं है कि हमारे टेबल व्यू है इसमें कहीं कहीं पर ब्लैंक हो। अगर ब्लैंक होगा तो दोस्तों क्या होगा, उसका मतलब कि वो काउंट ब्लैंक हटा देगा और आप लोगों को सिर्फ नॉन ब्लैंक देगा। काउंट ब्लैंक, कितने काउंट ब्लैंक है, फिर से आप लोग को आना होगा, राइट क्लिक करेंगे, न्यू मेजर्स पे आ जाएंगे। यहाँ पर आ जाएंगे, हम लोग करना है काउंट ब्लैंक। आप दोस्तों कमेंट जरूर करिएगा कि आप लोग को इसमें से कौन सा पार्ट था जो आप लोग को सबसे अच्छा लगा, या ऐसा कौन सा पार्ट है जो आप लोग को समझ में नहीं आया। काउंट ब्लैंक, ताकि मैं आप लोग के लिए उसके बारे में दोबारा से वीडियो बनाऊंगा और आप लोग को फिर से समझाऊंगा। प्रोडक्ट है, देखिए हर जगह कॉलम नेम कह रहा है दोस्तों, तो आप लोग सिर्फ एक सिंगल कॉलम ले सकते हैं, इसके साथ कोई एक्सप्रेशन या और कोई चीज़ ऐड नहीं कर सकते। जैसे मैं यहाँ पर आकर प्रोडक्ट में इसको लेता हूँ, बंद करता हूँ, देखिए एरर आ चुका है हमारे पास, ठीक है, यानी कि इसमें हम एक्सप्रेशन यूज़ नहीं कर सकते हैं। एक्सप्रेशन कहाँ पर यूज़ करना है वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। सॉरी, काउंट ब्लैंक, दोस्तों अभी देखा चलिए हमारा COUNTBLANK पर क्लिक करेंगे और ये देखिए एक भी ब्लैंक नहीं है। हमें दिख गया दोस्तों कि हमारा डेटा बिल्कुल करेक्ट है। इस तरह से आप लोग COUNTBLANK कैलकुलेट कर सकते हो। अगर कहीं पर ब्लैंक है दोस्तों तो आप लोग जान जाएंगे कि हाँ यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं है, वहाँ पर हमें वैल्यू पुट कराना है या नहीं कराना है, या हमें टेक्स्ट चाहिए, इंटीजर चाहिए, स्ट्रिंग चाहिए, ये चीज़ आप डिसीजन ले सकते हैं। ठीक है, अब देखिए तो ये मेरे पास बहुत सारे हैं काउंट रो, सब अलग-अलग जगह है, मुझे ढूंढने में कितनी दिक्कत हो रही है। मैं चाहता हूँ कि ये सारे मेरे मेजर्स एक जगह पर आ जाएं, तो क्या करना हो दोस्तों, आप लोग को होम पर आ जाएंगे, आप लोग को एक टेबल क्रिएट करना होगी, यहाँ पर मिल जाएगी आपको टेबल। आप लोग यहाँ पर आके इसका नाम दे सकते हैं, क्या है, और मेजर। ठीक है दोस्तों, मैंने लोड कर दिया और ये देखिए मेरी टेबल बनके तैयार हो चुकी है, जो कि कुछ इस तरह की दिखेगी। ठीक है, अब इसे मैं क्या जाता हूँ, मैं अपने सारे जो भी है मैं इनको इसमें मूव करना चाहता हूँ। यहाँ पर आ गया, ये करेंगे, मेजर्स टूल पे आ जाएंगे, कहाँ पर मूव करना है, ऑल मेजर्स में, ये देखिए पहुँच गया। COUNTBLANK को मेजर्स में मूव करना है, ऑल मेजर्स में, ये भी देखिए मूव हो गया। यानी कितनी जल्दी हम सारे मेजर्स को एक जगह रख सकते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ पॉसिबल होता है Power BI में, जिससे कि आप लोग को कहीं पर भी ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आपके मेजर्स कहाँ पर हैं, आप लोग कैसे पहुँचना है वहाँ पर। ये भी आ गया देखिए हमारा, और ये हमारा लास्ट वाला जो मेजर्स है ये भी आ चुका है। ये देखिए सारे मेजर्स हमारे एक ही जगह पर आ गए। अब ये ब्लैंक कॉलम है <coughs> जो यार, इसको क्या करेंगे हम लोग, इसको डिलीट कर देंगे, इससे कोई इफेक्ट नहीं होगा क्योंकि ब्लैंक कॉलम था। अब ये देखिए हमारे सारे मेजर्स आ चुके हैं। इस कॉलम मेजर्स का दोस्तों क्या इफेक्ट है देखिए, इसका आपको फॉर्मेट भी दूसरा दिखेगा। टेबल का फॉर्मेट अलग होता है, मेजर्स का फॉर्मेट अलग होता है दोस्तों, और कॉलम का भी फॉर्मेट अलग होता है। तो आप लोग इन बातों का ध्यान रखना होगा, क्योंकि आप लोग को Power BI में हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस चाहिए तो आप लोग को इन चीज़ों का बहुत ध्यान रखना होगा। COUNTX क्या होता है, अब हम यहाँ पर जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, न्यू मेजर्स लिखेंगे और COUNTX करेंगे। COUNTX यहाँ पे लिखेंगे COUNTX। इसमें क्या है दोस्तों, इसमें टेबल लेना है, फाइनेंशियल एक्सप्रेशन लेना है, कौन सा कॉलम लेना है हमें दोस्तों, तो हम यहाँ पर लेंगे अपना प्रोडक्ट, बंद कर देंगे और एंटर कर देंगे। देखते हैं क्या आता है इसमें। COUNTX करा, देखिए 700 आ गया हमारा। जिस लेकिन आप लोग COUNTA में नंबर और टेक्स्ट दोनों को ही काउंट कर सकते हैं। कैसे करना होगा दोस्तों, यहाँ पर आके राइट क्लिक करेंगे, न्यू मेजर्स पे चले जाएंगे और यहाँ पर लिखेंगे COUNTA। दोस्तों COUNT ए पर आ गए, यहाँ पर देखिए आप लोग count the number of values in column, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद हमने काउंट किया कितने सेल्स को काउंट कर लिया, एंटर करा, यहाँ पर भी सेम ही आएगा 700 ये आ चुका है। या अगर कहीं पर ऐसा कॉलम है जहाँ पर नंबर और टेक्स्ट दोनों है तो ये चीज़ आप लोग को वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा हेल्प करती है काउंट करने में। उसके बाद दोस्तों COUNT एक्स यानी COUNT ए और एक्स दोनों, इसमें आप लोग एक्सप्रेशन दे सकते हैं। COUNT ए एक्स। सिर्फ ये चीज़ें आप लोग को काउंट करने के लिए हेल्प करती हैं, तो आप लोग बिल्कुल ना घबराएं, ये बहुत ही बेसिक से फॉर्मूले हैं जो कि आप लोग की मदद करते हैं बड़े-बड़े फॉर्मूले को लिखने में। ठीक है, यहाँ पे ले लेता हूँ दोस्तों क्या प्रॉफिट, बंद कर दिया, यहाँ पर आ गए, COUNT ए एक्स ले लिया, 700 आ चुका है दोस्तों। ठीक है, अब चलते हैं हम लोग नीचे आने। DISTINCT का दोस्तों क्या यूज होता है ये आप लोग हमें बताएंगे कि आप लोग इतने सारे फॉर्मूले सीखने के बाद DISTINCT का कहाँ यूज करते हैं और इससे क्या आउटपुट आ सकता है, ये आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा ताकि मैं आप लोग को और भी ज़्यादा बेटर तरीके से बता सकूँ। DISTINCTCOUNT क्या होता है दोस्तों, यानी कि हमें यूनिक काउंट निकालना है। जैसे कि हमने भी देखा था दोस्तों, यहाँ पर आए थे, टेबल में आने के बाद कंट्री पे क्लिक किया था तो यहाँ पे क्या था 5 डिस्टिंक्ट वैल्यू। अब हमें ये एक विजुअल्स में चाहिए, कार्ड में चाहिए, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर आ जाएंगे, न्यू मेजर्स पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर आने के बाद DISTINCTCOUNT यहाँ लिखेंगे डिस्टिंक्ट, सॉरी DISTINCTCOUNT, यानी यूनिक निकालना है, हम सिर्फ इसको निकालेंगे, एंटर कर देंगे दोस्तों, और ये देखिए आपके सामने DISTINCTCOUNT आ चुका है, यानी कि सिर्फ 5 ही यूनिक हैं, बाकी सारे डुप्लीकेट हैं। ठीक, अब हमारे डिस्टिंक्ट नॉन ब्लैंक दोस्तों, DISTINCTCOUNT नॉन ब्लैंक, यहाँ पर क्लिक करेंगे, फिर से यहाँ पर आ जाएंगे और यहाँ पर लिखेंगे DISTINCTCOUNT नो, नो ब्लैंक। ठीक है, COUNT नो ब्लैंक, यहाँ पर आ गए। अब यहाँ पर हम लोग फिर से आ जाएंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, एंटर करेंगे और देखेंगे इसमें क्या रिजल्ट आता है। तो ये देखिए यहाँ पर भी सेम ही आया। यहाँ की, यहाँ पर दोस्तों अगर कोई ब्लैंक होता तो ब्लैंक को हटा देता वो और आप लोग को रिजल्ट देता। तो आप लोग को ये सारे फॉर्मूले कैसे लगे दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताइए, क्योंकि टॉप नाइन फॉर्मूलेज हैं जो काउंट के होते हैं और इसके अलावा कोई काउंट का फॉर्मूला नहीं होता है। तो आप लोग कभी भी कोई आपसे क्वेश्चन पूछे कि मुझे काउंट के फंक्शन बताइए, डेक्स में काउंट कौन-कौन से होते हैं, तो आप लोग क्लियर बताइएगा। Count, count rows, count blank, count X, count A, count A X, distinct, distinct count and non blank. ये काउंट नहीं है दोस्तों, डिस्टिंक्ट निकालने के लिए होता है, काउंट करने के लिए होता है। तो आप लोग को नौ तरह के काउंट के डेक्स फंक्शन मालूम हो चुके हैं। आप लोग कमेंट में जरूर बताइए दोस्तों कि आप लोग को इनमें सबसे अच्छा कौन सा लगा। Thank you so much.